सब्सक्राइब कीजिए Vrish स्पेशल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वृषभ राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 8 मार्च 2020 का राशिफल। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं 8 मार्च के पंचांग के बारे में। आज तिथि है चतुर्दशी, नक्षत्र है आश्लेषा, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है रविवार। आज के दिन सूर्योदय हो रहा है छः बज के अड़तीस मिनट में और सूर्यास्त है छः बज के पच्चीस मिनट में। चंद्रोदय है चार बज के संतावन मिनट में और चंद्रास्त है अगले दिन छः बज के सत्ताईस मिनट ए एम में। ऋतु है वसंत और आज का दिन काल है ग्यारह घंटे सैंतालीस मिनट बाईस सेकेंड का। महीना है फाल्गुन और आज आपके लिए शुभ समय है बारह बज के आठ मिनट से बारह बज के पचपन मिनट तक। अशुभ काल शुरू होता है शाम के चार बज के इक्यावन मिनट से पाँच बज के अड़तीस मिनट तक। राहु काल शुरू होता है चार बज के संतावन मिनट से छः बज के पच्चीस मिनट तक और दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में। तो इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग, भाग्यशाली अंक और अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी देखें और फॉलो करें। लेकिन सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसके बेल आइकन को ऑल पे ऑन कर दें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो वृषभ राशि वालों, सबसे पहले हम जानते हैं आपके आज के धन संपत्ति के बारे में। पैसों के लिहाज से आपके लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। आज आपके पास पैसे पर्याप्त मात्रा में रहने वाले हैं और पैसों के साथ-साथ मानसिक शांति भी रहने वाली है। आज के दिन अगर अपने कामकाज में आप पैसों का निवेश करना चाहते हैं तो आज आप निवेश कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके ग्रह आज आपका साथ दे रहे हैं। वैसे अगर आपके स्वास्थ्य की ओर देखा जाए तो आज आपका स्वास्थ्य ज़्यादा बेहतर नहीं रहने वाला है। आज के दिन आपको गुस्सा ज़्यादा आने वाला है और आपका गुस्सा आज के दिन राई का पहाड़ बना देगा, जिसके वजह से कुछ महत्वपूर्ण लोगों के साथ आपका संबंध आज के दिन खराब हो जाएगा। तो अपने गुस्से पर आज आप काबू रखें, अन्यथा आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा।
वैसे अगर आपके घर परिवार की ओर देखा जाए तो आज के दिन आपका पारिवारिक जीवन सामान्य से थोड़ा सा बेहतर है। आज के दिन अगर आप घर वालों के साथ समय बिताते हैं तो यह आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अपने घर वालों को आज के दिन आप यह महसूस होने दें कि आपके लिए आपके घर वाले कितने महत्वपूर्ण हैं। ये बात आज अपने घर वाले को आप महसूस होने देते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन बेहतर हो जाएगा। वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की ओर देखा जाए तो प्रेम संबंध के लिहाज से भी आपका आज का दिन काफ़ी ज़्यादा शानदार है। अगर आपने अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से कोई वादा किया था तो आज के दिन अपने वादे को आप पूरा करने का प्रयास करें तो आपका प्रेम संबंध बहुत ही ज़्यादा रोमांचक और शानदार हो जाएगा। इसके बाद है आपका कामकाज। दोस्तों, कामकाज के लिहाज से भी आपका समय बेहतर रहने वाला है। आज के दिन आप जिस भी कार्य में हाथ लगाएंगे उस कार्य में आप पूरे एकाग्रता के साथ कार्य करने वाले हैं, जिसके वजह से आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है भूरा और सलेटी। भाग्यशाली अंक है आपके लिए चार यानी कि फोर। और अब बात करते हैं आपके आज के उपाय के बारे में। दोस्तों, उपाय ये है कि आज के दिन आप महादेव की पूजा करें। अगर आप शिव शंकर शंभू की पूजा करते हैं तो आपका समय शानदार हो जाएगा और आज के दिन कहीं कोई बाधा नहीं आएगी। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे, जय बजरंगबली।